नमस्ते, मैं doctor Zakir Hussain, senior ENT consultant हूँ। ये वीडियो में हम CT scan in ENT के बारे में देखेंगे, कितना यूजफुल होता है CT scan. इसके पहले बेसिक Introduction चाहिए साइनसेस के बारे में। अब ये ये पिक्चर देखिए, सबको चार पेयर साइनसेस है, मतलब टोटल आठ नंबर। फर्स्ट पेयर ये है, ये मैक्स फ्रंटल साइनस, ये सेकंड पेयर मैक्सिलरी साइनस, ये third pair ethmoid sinus. Actually मैंने सिर्फ एक ही साइड में ड्रॉ किया है, ये साइड में भी होना चाहिए। ये एथमॉइड साइनस और लास्ट जो पेयर है सबसे पीछे वाला ये है स्फीनॉइड साइनस। और एज के हिसाब से देखेंगे तो तकरीबन 12 साल के उम्र में सबको चारों साइनस डेवलप होने का चांसेस है। मतलब 12 साल के कम उम्र में सब साइनस डेवलप होने का चांसेस कम है। Mainly ethmoid ethmoid sinus well developed रहेगा। ये जो एथमॉइड साइनस है वो वेल डेवलप्ड रहेगा। तो इसलिए बच्चों में साइनस इन्वॉल्वमेंट जो है एथमॉइड से शुरू होता है। ये एथमॉइड साइनस का डेवलपमेंट के बारे में। और ये एक्सरे जो है मेडिकल यूज नहीं तो डिस्कवर करके तकरीबन 100 साल से ज्यादा हो गया। आज भी, अभी भी सब हॉस्पिटल में, इवन मेजर हॉस्पिटल्स में एक्सरे यूज इस्तेमाल करते हैं। एक्सरे में बहुत सारा डिसएडवांटेज है, इसलिए स्पेशली ENT डॉक्टर्स जो हैं हम सब CT scan प्रेफर करते हैं। उसका रीज़न आपको ये वीडियो जब देखेंगे पता चलेगा। CT scan 1972 में इंट्रोड्यूस हुआ और एमआरआई स्कैन जो है 1977 में इंट्रोड्यूस हुआ। और अभी भी बहुत सारा न्यू Introduction है, इन्वेंशन है, जैसे कि पेट स्कैन है, पॉजिट्रॉन एमिशन टोमोग्राफी, और पेट स्कैन के साथ सीटी है, पेट सीटी बोलते हैं, और उसके साथ स्पेक्ट सीटी है। और CT scan में बहुत सारा different variety, different different types है। हम इस वीडियो में पेशेंट टीचिंग programme में सिर्फ ENT का कॉमन डिसीजेस के बारे में मैं बोलने वाला हूं। और जब ये CT scan, ये वीडियो हो जाएगा, अगर जो आप CT scan, आप एक ENT related, sinus related patient है, आप खुद का CT scan पढ़ सकते हो। ये मेरा आइडिया है। अब ये नॉर्मल CT scan है, तो नॉर्मल CT scan देखेंगे तो ये जो साइनसेस है वो एयर स्पिल फिल्ड स्पेसेस है, तो अंदर हवा है, इसलिए ब्लैक इन कलर है। ये दो, ये मैक्सिलरी साइनस और ये एथमॉइड साइनस।
ये वीडियो देखिए, ये वीडियो में आपको चारों साइनस देख सकते हैं। फ्रंटल साइनस अभी दिख नहीं रहा है, अभी दिखेगा। अब इसमें फ्रंटल साइनस दिख रहा है अभी, ये मैक्सिलरी साइनस दिख रहा है, वो एंटीरियर टू पोस्टीरियर व्यू है, ये कोरोनल कट्स है। अभी एथमॉइड्स दिखेगा, ये एथमॉइड साइनस है आंख के पास में, और सबसे पीछे जो है वो स्फीनॉइड साइनस है, ये स्फीनॉइड साइनस है, एक दो, सबसे लास्ट साइनस। ये नॉर्मल CT scan है, वीडियो की तरह मैं बता रहा हूं आपको, ठीक है। अभी अब सजिटल व्यू, साइड व्यू देखेंगे तो फ्रंटल साइनस, ये फ्रंटल साइनस है, ये ड्रॉन डायग्राम है, ये रियल है। तो ये फ्रंटल साइनस है, ये फ्रंटल साइनस, ये स्फीनॉइड साइनस है, ये स्फीनॉइड साइनस है। अभी हम चार पांच कॉमन ENT रिलेटेड बीमारी देखेंगे। और पहले, पहले वाला है डिविएटेड नेसल सेप्टम, मतलब नाक का हड्डी टेढ़ा हुआ है। तो जो भी आप देखेंगे लेफ्ट साइड में वो नॉर्मल रहेगा, और जो आपका राइट साइड में पिक्चर देख रहे हैं वो डिसीज्ड कंडीशन रहेगा, ताकि आप कंपेयर कर सकते हैं। तो ये नॉर्मल देखें, नाक का हड्डी जो है सीधा है। अब इसे आप कंपेयर करें तो ये टेढ़ा है, लेफ्ट साइड पे बेंड होके जा रहा है, ये deviated nasal septum. Next condition देखें, नॉर्मल साइड में देखो ये टर जो दिख रहा है वो टर्बिनेट है, इसके ऊपर जो है ये जो है इंफीरियर टर्बिनेट है, उसके ऊपर जो है वो है मिडिल टर्बिनेट। कभी-कभी क्या होता है कि मिडिल टर्बिनेट के अंदर एयर रहेगा, हवा रहेगा और उसका साइज बढ़ जाता है, वो हुआ कॉन्को बुल्लोसा। उसके वजह से पास में जो भी साइनस है, मतलब मैक्सिलरी साइनस और एथमॉइड साइनस, वो बंद हो सकता है और साइनसाइटिस हो सकता है एक। और बड़े होने के कारण, कॉन्को बुल्लोसा का साइज बड़ा होने के कारण ब्रीथिंग डिफिकल्टी हो सकता है और कॉन्को बुल्लोसा के अंदर इंफेक्शन भी हो सकता है। अभी थर्ड कंडीशन साइनसाइटिस जो कॉमन है, तो ये नॉर्मल है, साइनस ब्लैक इन कलर है, ये साइनसाइटिस है, जहां इस ये पेशेंट को पॉलिप्स भी है, गोश्त बढ़ा हुआ है, तो ये हाइपोडेंसिटी है, ग्रेइश कलर दिख रहा है, मैक्सिलरी साइनस में दिख रहा है, एथमॉइड में है और फ्रंटल में। ये पॉइंट में मैं एक चीज, एक पॉइंट में बोलना चाहता हूं आपको, जब भी साइनसाइटिस पेशेंट हमारे पास आएगा तो तुरंत हम CT scan नहीं लेंगे।
हमारा प्लान ये रहेगा कि आपको हम एक फुल मेडिकल ट्रीटमेंट देंगे, मतलब एक एंटीबायोटिक का फुल कोर्स, वो दो हफ्ते के लिए भी हो सकता है, तीन हफ्ते के लिए भी हो सकता है। साथ साथ में नाक क्लीन करने के लिए सॉल्यूशन मिलेगा, नेसल वॉश, एक दिन में तीन बार करना है। उसके बाद आपको स्टीरॉयड नेसल स्प्रे लेना है, एक दिन में दो बार लाना है, लेना यूज़ करना है एडल्ट पेशेंट को। कभी-कभी इसके साथ में ओरल स्टीरॉइड्स भी ऐड किया जाता है। ये फुल मेडिकल ट्रीटमेंट दो तीन हफ्ता लेने के बाद एक CT scan लिया जाएगा, क्योंकि ये इतना लेने के बाद भी अगर चो वो CT scan में ऐसा नतीजा निकला, मतलब फुल से मेडिकल ट्रीटमेंट से का बाकी जो है, बाकी मेडिकल ट्रीटमेंट से नहीं जाएगा, सो सिर्फ सर्जिकल ट्रीटमेंट से वो करेक्ट करना चाहिए। इसलिए हम फुल मेडिकल ट्रीटमेंट देने के बाद ही CT scan लेंगे। तो ये साइनस साइनसाइटिस साइनसाइटिस मैं पहले जो बताया ये वाला, ये बैक्टीरियल साइनसाइटिस है, नहीं तो आ, दूसरा वैरायटी का। अब मैं फंगल साइनसाइटिस के बारे में बोलने वाला हूँ। ये फंगल एलर्जिक फंगल साइनसाइटिस में है। डिफरेंस ये देख, देखेंगे कि साइनस के अंदर ये जो ग्रे है उसके अंदर थोड़ा वाइटिश दिखेगा। वो इसलिए है कि heavy metal deposition like manganese, iron, ऐसा हेवी मेटल डिपोजिशन की वजह से वाइटिश दिखेगा। ऐसा CT scan में फाइंडिंग है, हाइपर डेंसिटी है, नहीं तो उसको डबल रिंग साइन बोलते हैं। ऐसा है तो फंगल होने का चांसेस बहुत हाई है। ये हुआ एलर्जिक फंगल राइनोसाइनसाइटिस। इसके वजह से आंख में प्रॉब्लम हो सकता है, नहीं तो ब्रेन में कॉम्प्लिकेशंस हो सकता है। ऐसा ही एक पेशेंट ये है जहां आंख में इन्वॉल्व, ये नॉर्मल साइड है, ये आंख जो है लेफ्ट साइड में पुश होके जा रहा है, आंख में इन्वॉल्वमेंट है। वो दूसरा जो स्लाइड है ये जो है ये ब्रेन का इन्वॉल्वमेंट है। ये दोनों पेशेंट में हमें CT scan के साथ साथ में एमआरआई स्कैन भी चाहिए। और ये जो CT scan है प्लेन CT scan नहीं रहेगा, कॉन्ट्रास्ट के साथ लेना पड़ता है। सो कॉन्ट्रास्ट लेना है तो स्पेशल प्रिपरेशन लेना है। पेशेंट को वेल हाइड्रेटेड होना चाहिए, वो पेशेंट नील पर और कुछ खाना नहीं, कुछ पीना नहीं चार घंटे के लिए। उसके बाद कॉन्ट्रास्ट लेके हम एसेस करते हैं पेशेंट को। तो कॉन्ट्रास्ट कब लेना है? जब भी पेशेंट को साइनसाइटिस के साथ कुछ कॉम्प्लिकेशन है तो कॉन्ट्रास्ट चाहिए, नहीं तो सिर्फ प्लेन CT scan लिया जाता है। ये बिनाइन कंडीशन मतलब कैंसर नहीं है, कैंसर बन सकता है। तो इसमें देखेंगे तो मैक्सिलरी साइनस में है हाइपोडेंसिटी है और साथ साथ में नेसल कैविटी है और नेसल कैविटी में इधर कुछ दिख रहा है। ये पेशेंट प्रूवन केस है इन्वर्टेड पैपिलोमा का।
और लास्ट में कैंसर पेशेंट। अब देखो ये साइड में साइनस नॉर्मल है और साइनस का दो भी वॉल है, वाइट थिन है, ठीक है। अब ये ऐसा ही इधर कंपेयर करके देखो, इधर ये जो भी वॉल है सब डिस्ट्रॉय हो चुका है। ये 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 है मैलिग्नेंसी का केस। अभी हम CT scan क्यों लेते हैं, उसका एडवांटेजेस क्या है? CT scan का ये एडवांटेज है कि एथमॉइड साइनस और एयरसेल और स्फीनॉइड साइनस के अंदर जो भी डिसीज है उसका एक्सटेंट पता करने के लिए CT scan बेहतर है। और एथमॉइड के साथ में दो इंपॉर्टेंट स्ट्रक्चर है, मैंने मैं पहले बताया था, एक आंख, दूसरा ब्रेन। स्फीनॉइड के पास दो इंपॉर्टेंट स्ट्रक्चर है, एक आर्टरी, इंपॉर्टेंट आर्टरी है और दूसरा जो है आंख का नर्व, ऑप्टिक नर्व। तो ये डिसीज से ये इन्वॉल्व हो सकता है, नहीं तो ऑपरेशन के टाइम में डैमेज हो सकता है। तो ये एसेस करने के लिए, रिलेशनशिप ठीक से देखने के लिए CT scan मस्ट होता है। और इसके साथ साथ में ब्रेन का जो बेस है, वो मतलब स्कल, नाक का जो रूफ है, इसका रिलेशनशिप ऑपरेशन के पहले पता करना इंपॉर्टेंट है। ये भी CT scan से पता चल सकता है, पता चल सकता है। और एनाटॉमिकल वेरिएशन, मैं पहले इतना टाइम में डिसीज प्रोसेस बता रहा था। एनाटॉमिकल मतलब स्ट्रक्चरल प्रॉब्लम्स है तो CT scan में देखेंगे तो पता चलेगा, क्योंकि अगर जो समझो नाक के हड्डी टेढ़ा है, लेफ्ट साइड पे दाहिनी साइड पे जा रहा है, उसी साइड में आपको साइनस का प्रॉब्लम है। जब तक ये टेढ़ा हुआ नाक में सीधा नहीं करता ऑपरेशन से, तब तक एंडोस्कोपी अंदर ये सेम साइड में नहीं जाएगा। तो स्ट्रक्चरल प्रॉब्लम भी सॉल्व करना पड़ता है इसके साथ साथ में। अभी एक रेडिएशन के बारे में बोलना चाहता हूँ। ये बहुत कॉमन क्वेश्चन है कि डॉक्टर CT scan बहुत पावरफुल है। सही है, CT scan बहुत पावरफुल है, एक्सरे भी पावरफुल है। सो, इसलिए simple x ray simple x ray तक हम प्रेग्नेंट लेडी और बच्चों में अवॉइड करने के लिए ट्राई करते हैं। सीटी हमें इसका मैं एक, एक अंदाज, एक अप्रॉक्सीमेट बताऊंगा कितना पावरफुल है। ये रेडिएशन जो है मिलीसीवर्ट्स में मेजरमेंट होता है। एक एक्सरे, स्कल का एक्सरे जो है उसका रेडिएशन जो है 0.1 मिलीसीवर्ट्स। CT scan sinus का देखेंगे तो 3 से 4 मिलीसीवर्ट्स फर्क देखिए, इतना फर्क होता है उसमें। और अमेरिकन रेडियोलॉजी एसोसिएशन जो है उनका एक लिमिट है, वो बता रहे हैं कि एक बंदे का, एक पेशेंट का maximum limit, life time limit 100 millisieverts है। मतलब उसका लाइफ टाइम में वो 10,000 इक्विवेलेंट चेस्ट एक्सरे ले सकता है, 10,000 वो लिमिट है, नहीं तो 25 सीटी चेस्ट ले सकता है।
अप्रॉक्सीमेटली ये लिमिट है। ये जब तक ये लिमिट के पास पहुंच रहा है और नहीं तो लिमिट पहुंच गया तो रेडिएशन का साइड इफेक्ट बढ़ जाता है, बहुत सारा साइड इफेक्ट्स। ये हुआ रेडिएशन के बारे में। तो ये सीटी, ये वीडियो देखने के बाद अप्रॉक्सीमेटली आपको साइनसाइटिस का प्रॉब्लम है तो कौन सा साइनस इन्वॉल्व है ये आप खुद आपका CT scan लेके आप पढ़ सकते हैं। Thank you so much, शुक्रिया।